रोज़ से कुछ अलग, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही चटपटा नाश्ता, जिसे बनाने के लिए हमें ज़्यादा समय नहीं लगता है। इसका सारा सामान पर्याप्त मात्रा में हमें रसोई में ही मिल जाता है। फ्रेंड्स, ये ऐसा पराठा है जिसे आप लंच, डिनर, ब्रेकफास्ट कभी भी बना के खा सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फ्रेंड्स सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। सबसे पहले मैंने एक कप बेसन लिया है, इसको मैं हल्का सा भून लूँगी। जैसे ही ये हल्का सा भून जाएगा तो मैं इसे निकाल के साइड में एक बर्तन में रख लूँगी ताकि ये ठंडा हो जाए। तो ये अच्छे से भून चुका है, अब मैं इसे निकाल देती हूँ ठंडा होने के लिए अलग से एक बर्तन में। उसके बाद मैं बनाऊँगी इसकी फिलिंग। फिलिंग के लिए सबसे पहले मैं लूँगी फ्राई। फ्राई में डालूँगी थोड़ा सरसों का तेल, लगभग दो बड़े चम्मच। उसके बाद मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच ज़ीरा, इसको हल्का सा भूनूंगी। फिर डालूँगी दरदरा कुटा हुआ सा धनिया, इसको भी हल्के से भूनूंगी चलाते हुए। उसके बाद मैं डालूँगी इसके अंदर दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई, इनको भी हल्का सा भूनूंगी। उसके बाद मैं डालूँगी प्याज। प्याज मैंने लंबे लंबे काटे थे, आप चाहे तो किसी भी शेप की काट लीजिएगा। इनको मैं हल्का सा भूनूंगी, ज़्यादा मैंने इनका कलर नहीं चेंज करना है, बस जैसे इनका हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा तो समझ लीजिएगा ये भून चुके हैं। अगर हम इसे ज़्यादा भूनेंगे तो टेस्ट बढ़िया नहीं लगेगा। तो देखिए फ्रेंड्स, हल्के से भून चुके हैं। अब इसके अंदर हम डाल देते हैं दो से तीन टमाटर। टमाटर मैंने बड़े वाले लिए थे, आप चाहे तो छोटे लीजिए बड़े लीजिए, वो आपकी इच्छा है, आप उसी की मात्रा के अनुसार कट कर लीजिएगा। तो इनको मैं हल्का सा भूनते हुए और बढ़िया से ये भून चुके हैं। अब इसके अंदर डालूंगी नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग, ज़ीरा पाउडर डालूंगी, आमचूर पाउडर डालूंगी बढ़िया टेस्ट के लिए, हल्दी डालूंगी कलर के लिए। अब मैं डालूंगी लाल मिर्च तीखेपन के लिए, क्योंकि टमाटर थोड़ा सा मीठापन होता है ना, इसलिए हमें थोड़ी मिर्ची लाल और हरी थोड़ी तेज़ी रखनी है। और लास्ट में मैं डालूंगी गरम मसाला। तो ये अच्छे से भून चुके हैं। अब मैं इन्हें कवर करके रख दूंगी लगभग दो तीन मिनट के लिए, अच्छे से ये पानी ये छोड़ देंगे। उसके बाद मैं इसमें डालूंगी खूब सारा हरा धनिया। धनिया से काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है और बढ़िया सा फ्रेगरेंस आती है। तो अब मैं इसके अंदर डाल दूंगी सबसे लास्ट में जो हमारा बेसन था भुना हुआ वो वो ठंडा हो चुका है। अब इसको अच्छे से चलाते हुए बढ़िया से हम इसमें मिक्स कर देंगे। अच्छे से मिक्स करना है ताकि कोई भी सूखा ना रहे बेसन, अच्छे से इसमें मिक्स हो जाए। जैसे ही ये मिक्स हो जाएगा उसके बाद हम इसे रखेंगे साइड में ताकि ये ठंडा हो जाए। और देखिए बढ़िया सा मिक्स हो चुका है। अब इसको मैं रख दूंगी साइड में ठंडा होने के लिए। उसके बाद मैं अपना पराठों का डो लगाऊंगी, जिसके लिए मैंने लिया है दो कप गेहूं का आटा। इसमें मैं डालूंगी दो बड़े चम्मच बेसन के, ऑयल डालूँगी थोड़ा सा, नमक डालूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग, कलौंजी डालूँगी थोड़ी सी और थोड़ी सी डालूँगी मैं इसमें अजवाइन। उसके बाद मैं थोड़ी सी एक से डेढ़ चम्मच डालूँगी कसूरी मेथी का हाथों पे क्रश करके, बढ़िया टेस्ट और बढ़िया फ्रेगनेंस के लिए। अब इन सबको मैं बढ़िया सा मिक्स कर दूँगी। अच्छे से मिक्स करना है ताकि सारे जो मसाले हैं वो हमारे आटे के अंदर अच्छे से बढ़िया से मिक्स हो जाएं। उसके बाद मैं इसका एक सख्त सा डो लगाऊंगी। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम इसका बढ़िया सा डो लगाएंगे। एकदम चिकना और थोड़ा सख्त ही रखना है। डो लगाने के बाद डो को हम रेस्ट पे रखेंगे लगभग 10 से 15 मिनट के लिए। तो डो हमारा रेडी हो चुका है। अब मैं इसे ढक के 10-15 मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देती हूँ। उसके बाद तो मैंने इसके छः पेड़े बना लिए थे। उसके बाद मैं स्प्रिंकल करूँगी थोड़ा आटा अपने मैट के ऊपर। अब इसकी बनाऊँगी लोई। लोई बनाने के बाद इसको फैलाते हुए अच्छे से हाथों से जो हमारी फीलिंग है वो हम इसके अंदर भरेंगे। तो देखिए अच्छे से फैला के अब अच्छे से फीलिंग इसमें काफ़ी सारी फीलिंग भर के हम इसको साइड से उठा के बढ़िया सा फोल्ड करेंगे। ऐसे ही बंद करके हम इसे अच्छे हल्के हाथों से दबाते हुए इसको एक बार हल्का सा दबाते हुए हाथों से बढ़िया सा दबा के हम इसकी बेल के अपना पराठा तैयार करेंगे। तो अब हम इसे बेल लेते हैं हल्के हाथों से, बढ़िया सा बेल के एकदम गोल पराठा बना के हमने ये रेडी कर लिया है। तो फ्रेंड्स ऐसे ही मैं सारे पराठे अपने तैयार कर लूँगी और पराठे हमें ज़्यादा पतले नहीं करने हैं, हल्के से थिक ही रखने हैं। तो देखिए जैसे मैंने थिक रखा है बिल्कुल इतने ही थिक रखने हैं। तो चलिए अब हम इसे सेक लेते हैं। तो हम गर्म तवे पे इसको डाल देंगे। अब इसको पलटते हुए हम बढ़िया सा सेकेंगे। पहले दूसरी साइड से हम इसको अच्छे से पलट लेते हैं। तो देखिए अच्छे से ये सिक चुका है एक साइड से। अब इसको घी लगा के, मैंने देसी घी का प्रयोग किया है, आप चाहे तो इसमें रिफाइंड या घी का प्रयोग कर सकते हैं। तो मैंने देसी घी से अच्छे से इसको सेक लिया है। बढ़िया सा सेकने के बाद एकदम क्रिस्पी और क्रंची करेंगे, अच्छे से दबाते हुए हम इसको बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन करेंगे। अब दूसरी साइड से भी हम घी लगा देंगे और दूसरी साइड से भी सेक के अच्छे से हम इसको गोल्डन ब्राउन होने तक सेकेंगे। देखिए फ्रेंड्स कितना बढ़िया कलर आया है और कितने अच्छे से हमारा सेक के एकदम से ये रेडी है। तो ऐसे ही हम बारी बारी करके सारे परोठे सेक लेंगे। तो अब हम इसे निकाल देते हैं साइड में। तो देखिए कितने बढ़िया और कितने क्रंची और कितने क्रिस्पी लग रहे हैं और एकदम यूनिक रेसिपी है फ्रेंड्स, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए एक मैं आपको तोड़ दिखा देती हूँ कितने अच्छे से अंदर से ये फीलिंग है और देखिए कितने बढ़िया से एकदम सॉफ्ट है और देखिए अंदर तक अच्छे से फीलिंग भरी हुई है। आपको भी बिल्कुल ऐसे ही बनाने हैं, बहुत बढ़िया बन के तैयार होते हैं और बहुत टेस्टी लगते हैं। तो फ्रेंड्स ज़रूर बनाइएगा, बहुत बढ़िया पराठे हैं, क्योंकि हमारा जो आलू गा मूली इन सबसे मन भर गया होगा ना, तो ये पराठे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बाय।